बरकावाँ परतिनीदी की हत्या हो गई और अब देर से दो मैने हो गए और पुलिस अगर कारवाई नहीं कर रही है तो फिर आगे आपका क्या स्टेव रहेगा। परतिनीदी की सुरक्षित ना हो तो बढ़का गाउं की भोली भाली जनता किस प्रकार से सुरक्षित रहेगा बिसा यह है। तमाम जनताओं को इस आंदोलन में उतारेंगे और हम लोग हत्यारों के पकड़ने के लिए भरपूर आंदोलन करने के लिए तयार होंगे। मेरा नाम उपेंदर कुमार परसाद है पंचायत समीती सदस से पंचायत सांड और आज समान समारों में हम लोग परखन के सवाकच में उपस्थित हैं। लेकिन हम लोग को एक ही मुद्दा है बहुत दुखट मुद्दा है कि आज से डेढ़ पोने दू मेहना पहले हमारा एक पंचायत समीती करांती भीर पंचायत समीती सदस से जो श्री मोहन स्वर्गे मोहन अहतो थे जो गुर्णलफुरा पंचायत के थे नीरमम हत्या कर दी गई है और जिस निर्मम हत्या होने के बाद जो है से हम लोग तैसो पंचायत के पंचायत समिती सदसिगन 26 सदसिगन वहां उपस्थित हुए हत्या अस्थान में और उपस्थित हो करके हम लोग जो है सो पुलिस परसासन से मान किये कि जिला परसासन यहां पहुंचे और जिला परसासन वहां पहुँची ना कोई पहुँचा जो भी हत्यारा होगा इस मामला का मोहन स्वर्गी मोहन मातों का विलम पकड़ा जाएगा और उसको कानूनी करवाए उस पर किया जाएगा और कड़ी से कड़ी सजा उसको मिलेगी लेकिन आज पोने दो महेना बीच चुका है अ सभी पंचायद समीती सदस्य यान 235 के काफी मरमात है और हम लोग बात दे हो रहे हैं कि आज तक पंचायद समीती सदस्य के हत्या होने के बाद भी उसके हत्यारों का आज तक उद्भेदन क्यों नहीं हुआ तो बात दे हो करके हम लोग सभी पंचायद समीती सदस्यने निर ताके अंदर तो हम लोग अपने अपने पंचायद से तमाम जनताओं को इस आंदोलन में उतारेंगे और हम लोग हत्यारों के पकड़ने के लिए भरपूर आंदोलन करने के लिए तयार होंगे और हम लोग आंदोलन करेंगे जब तक स्वर्गे मोहनमातों के हत्यारों का उद पूरा पंचायत का एक बहुत ही अच्छे जन परतिनिधी थे वहां करीब आवादी 15,000 है और 15,000 आवादी के जन परतिनिधी तो वो कर रहे थे जहां जो समस्या होती उसके समधान करने में वो तुरंद पहुझते हैं चैहां वो रात हो वो दिन हो लेकिन अभी तक जो है सो पुलीस पर सासन के दुआरा और हमारे परकंड विकास पदा अधिकारी जो भी हैं उनके दुआरा भी इस पर जो है सो गंभीरता से नहीं लिया जा रहा है मैं निवेदन के साथ का रहा हूं कि हम लोग को बाद दे बाद दे होने के लिए मजबूर न करें और इस मामला का जितना जल्द से जल्द हो उद्वेदन करें अगर किसी अधिकारी को गोली मार दिया जाता है तो उसका जो उद्वेदन है वो तुनंत हो जाता ह भूरकुंड़ा में अगर विदायक प्रतिनिती की हथिया हो जाती है तो उसका वी उद्वेदें दो से तीन दीन में अपरादियों को पकड़ कर जेल में डाल दिया जाता है। लेकिन एक पंचायट समयति सदस की हथिया हो जाती है कुंदलपूरा में लेकिन वो पुलीस बढ़कागाँ पुलीस परशाषन अभी तक जिसकी साइटी गटन हो गई है वो भी अभी तक नहीं हो पाया है तो इसका आप किसके जिमेदार ठहराते हैं पुलीस परशाषन या फिर आप लोग के लापरवाही है नहीं पुल उसमें सब पदयकारी महदूत है हम लोग भी बोला गिया कि कौन सो कातिल है उसको जल से जल पकड़िया अपलो हम लोग थाने परवारी बोल दिया कि नहीं हम लोग आप दिन कंदर चाहिए दू दिन कंदर में हम लोग पकड़ लेंगे मुझरिम को कितने दिनों में पकड़ने का ये घर हमारे दोरा किसी निर्गोस को फसा देना हमारा ये नहीं रहेगा उदेश देर हो दूरूस्त हो जैन्मीन ठीक है हमारा यही उद्याश ठीक है अब एक रोज में हम बोल देंगे इनको पकड़ के भेद दें तो ये गलत ये लेकिन हम अगर सही आदमी को पकड़ हमको भी संतुष्टी होगा रूस परिवार को भी सही चीज मिली फिर भी एक लगता है न सार कि फिर भी गरामिन को लगना चेंगे पांच दिन में परसास करेंला कि अज तक एव क्यार नहीं पकड़ा है तो क्यों न ही पकड़ा है क्यों मिला हूँ कहां मिला हुआ हुआ हमको पता नहीं है लेकिन हमको चाहीं तरचाही कातिल काaf कि बैजंब पापा रह amigos को अचाते हम लोग छुशी सत जाते को अब भर लेकिने को बेचारा ओशाव होगी है तक अब लोगा जह जाना पड़ा कि क्यों कुछ को बच्च आब्च्छां कांट साल का बच्चा है इसको भी पतनी भी कोई खास नगलब फर्चोप भी नहीं है देखे आपना सजा कर लेकिन नहीं है अब इसमें देखिये कि ठाना वला बोलता है कि हम अभी भी बोले कि भाया क्यों नहीं है भी मोहन भाका कातिल के पकड़े कि नहीं मेडम हो जाएगा हो जाएगा अब देने होंगा पंद्राइद अब हो नहीं हो आलकि हम लोग का जवाब दीजिए अपने पारिये गाता है थाना फरवारी रही है कि कहा काम की आप जब तक एव कातिल नहीं पकड़ सके जब रोड़ में दूर घटना हो जाता है फटा किन चल जाता है वह एक एक दिन में जड़ दिन में मालब पुरा निर्ने कर दता है कनपानी से चाहे को भी अथी से तूसल पो हो जाता है और जो इसको घर में उठा कर लेकर इसको हथिया हुआ है अगि रहा मनले कि कातिल हुआ है तो कातिल कुछ कुछ तो करिए आप मैं बचंदी कुमार बढ़क परखंड का उपरमुख हूं आज परखंड से अंचल कार्याले के सभागार भवन में स्वर्ग्य मोहन महतों की निर्मम हत्या की कारण एक सभाब उलाई गई थी और इसमें हम लोग सभी पंचायत समिति सदस्य इस बात से हम लोग पुलिस परसासन से हम लोग आउगत होना चाहते हैं कि आखिर स्वर्ग्य मोहन महतों की जो निर्मम हत्या कर दी गया ही है इसका उद्वेदन आखिर होगा तो कब तक हमें परसासन के दुवारा बार बार यह विस्वास दिलाया जा रहा है कि बस दो दिन चार दिन सप्तर दिन इस तरह से करके सिर्फ विस्वास ही लाया जा रहा है और अभी उनके मर्नों प्रांत कर तकरीवन दो महने हो गए है और अभी तक हत्यारों का ना किसी तरह कोई पता चला है और नहीं उसका कोई उत्वेदन हुआ है हम लोग एक तरह से जिला परसासन से लेकर के स्थानिय परसासन सभी के पास दरदर भटक रहे हैं लेकिन कहीं से इंसाफ नहीं दिया जा रहा है अब हम लोग जब इस समस्या को बताने पूछते हैं कि आखिर अभी तक में कर देंगे लेकिन ये सब एक बनावटी बातें सिर्फ करते हैं परसासन और किसी भी तरह से इसका उत्वेदन नहीं हो रहा हम लोग अस्थानिय बिधायक सुस्री अंबा परसाथ के दुवारा भी हम लोग उनके समझ ये बातों को रखे और उनके साथ सहयोग में हम लो आपको कुछ अच्या बिचार और कुछ समर्थन परस्ताव नहीं मिल पाया बलकागाओं में एक घटना होती है जो कमपनी की अधिकारी हैं उनको गोली मार दे जाती है उसका पुलिस ने खुलासा दो दिन के अंदर कर दिया कमपनी के किसी अधिकारी को गोली लगती है इस कि हत्या हो गई और अब देड़ से दो मैने हो गए और पुलीस अगर कारवाई नहीं कर रही है तो फिर आगे आपका क्या स्टेव रहे हैं देखे हम लोग परसासन को बकाइदा सभी जनपर्तिनीजी लोग जा करके और उनको हम लोग बता रहे हैं कि आप जल्द से जल्द उ अब लोग को नहीं पता है लेकिन हम लोग अगर परसासन हम लोग को सपोर्ट नहीं करती है क्योंकि देखे जो जन परतिनीजी की हत्या हुई है वह एक तकरिबन अपने पंचायत के प्रतिनीजीटित्व कर रहे थे और कहीं न कहें वह अच्छे विचार की थे आज उनकी ह हत्या कर दीगे कल हो सकता है कि हम target में हो कोई और हो target में लेकिन हम लोग का एक कहना है कि अगर परसासन अगर यहत्यारे को खुलासा नहीं करती है तो हम लोग उग्र हो कर आंदोलन करेंगे एक और है दुर्गापुजा में पुलीस जनता की रच्छक है जनता का जो भी प्रॉब्लम है उसको solve करना है और जनता की सेवा करना है लेकिन दुर्गापुजा में SP और DC सहाइबा से एक लिश निकलता है जनता से कहा जाता है कि आप किम्ती जो जेवर हैं वो घर पर पहिन क ना निकले घर पर रख के निकले तो क्या ऐसा संभाओ है ने या तेहवार में ऊपनी सुंदर्था को निखारने उसके लिए जाती है अब इसमें अगर रोक दे तो यह तो संभाव कि करेगी जैसे परतिनीदी की हत्य हो गई हम कड़ी को जोड़ने की बात कर रहें हम यह कि पुलिस परसासन ही कहें कि आप अपने किम्ती जेवर को घर पर रखकर दुर्गा पूजा देखने आए तो फिर जन परतिनीदी कहां सुरच्छीत है और जनता कैसे सुरच्छीत है तो आपकी समस्या का समाधान होगा कैसे अब देखे परसासन को अपने नियमाली के अनुसार उनको अपने करतवियों का पालन करना चाहिए जो हमारे छेत्र में यह देखने को नहीं मिलता है जहां तहां परसासन किस व्यवस्था में होती है हो सकता है कि परसासन अपने अनुसार से कारिकर रही हो लेकिन हम लोग को सबसे पहले जन परतीनिदी को आऊगत कराना जाहिए हम लोग से जो भी सपोर्ट चाहिए हम लोग उनको बहतर सपोर्ट करने के लिए त्यार है हम भी क्या है कि गटना जो बोल रहे थे आप के अधिकारी को रित्वी कंपणी के जो ऑफिसर थे उनके लिए दो दिन में उनका उद्वेदन हो गया जाहिर सी बात है कि इस में भी अगर परसासन मुट्राइदी से अगर अपना कारी करती तो यह भी 2-4 दिन के अंदर अदर इसका भी उद्वेदन हो जाता लेकिन परसासन हो सकता है कि हम जनता का ज्यादा दबाव नहीं मिल रहा हो इस जिसके चलते से नहीं कर रहा हो जिसके चलते हम लोग भी बाद यह रहे हैं अगर परसासन अपनी काम बहतर तरीके से करेगी तो हमें विश्वास है कि छेत्र में सांती और अमन बहाल रहेगा हम एक बात पताना चाहेंगे जो बरतमान समय में सरकार के दवारा पुलिस पतादी कारी के दवारा परसासन के दवारा जो इस तरह का फरमान जारी हो रहा है कि आप गहने जेवर पहन के रोड पे ना निकले तहवार में ना जाएं भीर भार में ना जाएं तो कहीं ना कहीं य जो कि इस तरह का फर्मान जारी करके उसको छिपा रहे हैं, अगर पुलिस परसासन अपने सही रूप से काम करें, तो मेरा मानना है कि बच्चे के हाथ से एक खिलावना तक गायब नहीं हो सकता है। कही ना कहीं पुलिस परसासन अपने कारे को ढंग से करने ही पा रही है और उसका ठीकरा हम लोगों पर खुडा जा रहा है कि आप दे ना करें, आप और ना करें। ये तो कहीं मा कहीं हमारे बैक्तिगत आजादी के साथ खेल हो रहा है और बैक्तिगत आजादी छीनी जा रही है जैसा कि अभी वुप परमुक ने कहा कि आप पुलिस के काम के उपर सवाल उठा रहे हैं हम लोग को एक कहना नहीं कि पुलिस परसासन निस्क्रिये है बहुत जगह पर पुलिस परसासन काम की है साथ दिया है हम लोग भी कंधे से कंधा मिला करके काम किये हैं लेकिन बड़ा खेद के साथ हम सबों को कहना पड़ रहा है और अभी आगरा कर रहे हम लोग आगरा करेंगे हम लोग ठाना में जाकर और करते आ रहे हैं SDPO साहब के पास माननीय S.P. महदय के पास माननीय उपाय युक्त महदया के पास जदि जन परती निधी सुरक्षित ना हो तो बढ़का गाउं की भोली भाली जनता किस प्रकार से सुरक्षित रहेगा बिसा यह है दूसरी बात यहां का धरातल कोई स्थिती को देखते हुए पलीस परसासान की काम है कि अपना बिधी बेवस्था सुधार करके चलना और चलाना ओछेत्र उनका है हलाकि मोटर साइकिल चोरी हो जाएगा लेकिन हाथ का घाड़ी और गला का चैन यहां चोरी होने वाला चीज नहीं है तो ऐसे इस्थिती में हम लोग बढ़का गाओ के 23 पंचायत के 27 पंचायत समिती में एक सुवर्गे मोहन महतोजी नहीं रहे हम लोगों को बीच में और उनका घर परिवार अनात हो गया है बीसाई वो अलग है अनात हो गया है लेकिन बीसाई यहां बताता है कि हम लोग रात को दीन को जगा से बेजगा बीना सुराच्छा गाड़ लिये हुए हम लोग जाते हैं और लोगों को समस्या को शमधान करते हैं कभी कभी पुलिस परसासन में भी हम लोग सहरा लेकर के फाउन करके चलते हैं कि इस परकार की बाते वहां करनी है जाना है तो वहां सहयोग मिलता है लेकिन अब बड़ा दुरुभाग की बात है कि अभी तक इस घटना में हमारे पुलिस के लोग कहां ब्यस्त हैं किस प्रकार का मजबुरी उनके साथ है कि उत्भेदन नहीं कर पा रहे हैं हम लोगों ने थाना प्रभारी महुदाई से इंस्पेक्टर सहाब से सब्सक्राइब से हम लोगों ने बात किया कि उनका कहना हुआ नव्य परतिसाथ चालीश परसी असी परतिसाथ हम लोग काम कर रहे हैं अभी हम लोगों को हतिया हो जाती है उसके तीन दिन में उसके जो गुनेगार हैं वो पकड़े जाते हैं बुरुकुर्णा में विदायक परतिनिदी के हतिया होती है दो-तिन दिन में उसके जो गुनेगार हैं वो पकड़े जाते हैं लेकिन बढ़का गाव में आपके जो परतिनिदी हैं जो पुलिस परसाशन से एक मिनिट अभी आप जान रहे हैं कि हमारे बड़का गाउं की पावन धर्ती में जितना सुरक्षित यहां के भोली-भाली जनता थे लोग आज से 15-20 साल पीछे उतना ही यहां के जनता चाहे जन प्रतिनिधी हो चाहे एक आम नागरिक हो सड़क दुरघटना हो यह क्रिमनल दुवारा हतिया किया जा रहा हो यह परदुसित मामला हो आज हम लोग आशुरचित हैं तो वैसे इस्थिती में सरकार के निगाह पुलिस परसासन के निगाह कमपनी का वो बड़े आदमी थे इसलिए उनकी बातों को रखते हुए उनकी आतियारों को पकड़ा गया लेकिन आज एक हमारा सुदुरवर्ती गाउं में रहने वाले पांच हजार जनता के परति निधित्व करने वाले स्वर्गिय मोहनमातों पंचायत गुंदल पुरा करने वाले आज हम लोग चिला रहे हैं हम लोग रो रहे हम लोग आगरा कर रह हैं इसलिए ने बोल रहे हैं कि मांनिये विदायक सांसत से समर्थन ले करकें जन्परतिनि प्रखंड का समर्थन ले पुब्लिक से जनतात तक मिल करके आनिस्चिंत-कालिन का हम लोग इसीलिए ने हमारे साथ ही लोग मिलें यह परभूरम नहीं बोल रहा है, इस सभी लोगों को पीड़ा है, इसीलिए मतलब धर्ना का एक समय हम लोग जा करके पहले थाना में मिलेंगे हम लोग SDPO सहब से मिलेंगे इंस्पेक्टर सहब से मिलेंगे उसका बाद यहां कारजिकरम होगा हो सकता है कि हमारे पुलीश परसासन के दुवारा जो हत्यारा है उनका ठीकाना पता लग गिया हो हम लोग ऐसा नहीं करेंगे हम तो कर रहे हैं कि बार बार हम लोग दोनों मिल करके पुलिस परसासन और जनता जनारदन और कार्ज करता मिल करके काम कर रहे हैं बढ़का गाउं में